2023 आ चुकी है एंड इसी के साथ हमें साउथ की कुछ top IMDb rated suspense, action, comedy, romantic movies Hindi में देखने को मिली, जिनकी अभी हम बात करने वाले हैं। तो हाय दोस्तों, मैं हूं प्रिंस और आज मैं आपको top 5 highest IMDb rated South Indian Hindi dubbed movies के बारे में बताऊंगा, जो डेफिनेटली आपको मिस नहीं करनी चाहिए। तो वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो स्किप मत करना।
एक बार कुर्सी पर बैठने दे, फिर तुझे पावर दिखाता हूं।
नंबर 5 Varisu 6.9 के IMDb rating के साथ नंबर 5 पे है तलपति विजय की action comedy drama movie Varisu, जिसे आप अपनी फैमिली के साथ भी एंजॉय कर सकते हो। मूवी में इमोशन है, एक्शन है, कॉमेडी है, रोमांस है एंड मूवी आपको कंप्लीट फैमिली वाली इमोशन प्रोवाइड करती है। वैसे कहानी में आपको कुछ नया देखने को नहीं मिलता, सेकंड हाफ में आप कहानी आसानी से प्रेडिक्ट कर भी सकते हो, बट इन सब के बावजूद भी आप मूवी को अच्छे से एंजॉय करने वाले हो। And thanks to its dubbing team, जिन्होंने काफी अच्छा काम किया है। इवन की सॉन्ग्स को भी उन्होंने अच्छे से डब करने का ट्राई किया है एंड कुछ सॉन्ग्स की डबिंग काफी अच्छी भी हुई है। वैसे कहने को तो बहुत कुछ है, बट एंड में आपको कोई मूवी अच्छे से मजे दे पाती है तो समझो वो एक काफी अच्छी मूवी है, क्रिटिक्स चाहे कुछ भी कहें। एंड ये मूवी आपको वो मजे देती है, तो इस मूवी को मिस मत करना।
आप उनका नाम रिकॉर्ड बुक्स में तो है ही, आप उनके नाम बहुत सारे रिकॉर्ड्स भी हैं।
नंबर 4 Waltair Veerayya. तो कहानी है एक पुलिस ऑफिसर की जो मलेशिया से क्रिमिनल को, जिसने उसके सभी साथियों का बेरहमी से खून कर दिया था, उसे किसी भी तरह से इंडिया लाने के लिए एक छोटे से गैंगस्टर को काम देता है जिसका नाम होता है वीरैया। तो 7.1 के IMDb rating के साथ नंबर 4 पे है Waltair Veerayya, जो एक एक्शन कॉमेडी मूवी है। एक क्रिटिक के नजर से देखूं तो यह मूवी काफी एवरेज है, कहानी में कुछ हमें यूनिक देखने को नहीं मिलता। जो हिंदी सॉन्ग्स है वो भी पूरी तरह से आपका दिमाग खराब करते हैं एंड मूवी की ट्विस्ट एंड टर्न भी उतनी अच्छी नहीं है कि कोई वाव मोमेंट फील कराती हो। बट इन सब के बावजूद भी पर्सनली मैंने मूवी को खूब एंजॉय किया। जो इसके एक्शन सीन थी, जो इसकी कॉमेडी थी, वो मुझे बहुत पसंद आई। एंड जिस थिएटर में मैं इस मूवी को देख रहा था, इसके गाने को छोड़ के सभी ने मूवी की एक्शन, कॉमेडी एंड रवि तेजा की कैमियो को खूब एंजॉय किया। तो आपको भी ये मूवी डेफिनेटली देखनी चाहिए। Number 3 hit the second case. किसी आदमी का गन या चाकू से खून करना कुछ हद तक नॉर्मल है, बट उसका खून करने के बाद उसके सभी बॉडी पार्ट्स को टुकड़े में बांट देना ये कोई साइको ही कर सकता है, जिसकी कहानी हमें इस मूवी में देखने को मिलती है। तो 7.2 के IMDb rating के साथ नंबर 3 पे है HIT the second case, जो एक साइको suspense thriller मूवी है। एंड इस मूवी में भी आपको Suspense के साथ सांस रोकने वाली थ्रिल देखने को मिलती है, जो आप सेकंड हाफ में देख पाओगे। तो मूवी में एक खून होता है एंड ये इतना डिस्टर्बिंग होता है कि आप सोच भी नहीं सकते। तो ये खूनी कौन है, आगे कितनों का खून होने वाला है एंड क्या केडी उसे ढूंढ पाएगा, ये आगे की कहानी है। तो मूवी मुझे पसंद आई, इसका इन्वेस्टिगेशन पोर्शन भी अच्छा था, मूवी की Suspense भी औसम थी। फर्स्ट की तरह ही खूनी आपके आंखों के सामने होता है, बट आप नोटिस नहीं कर पाते।
तकलीफ के सामने आप लोग झुक जाते हैं, हम उस तकलीफ को जड़ से काट देते हैं।
Both are not same.
Number two Akhanda. 7.1 का IMDb rating के साथ नंबर दो पे है एक्शन मूवी Akhanda, जिसमें एक्शन का भंडार है। मूवी कहानी है दो जुड़वा भाई की, जो अपने जन्म के टाइम ही एक दूसरे से अलग हो जाते हैं एंड कैसे डेस्टिनी दोनों को एक साथ करती है, ये आगे की कहानी है। वैसे मूवी की कहानी कुछ और ही है। सच कहूँ तो Akhanda मूवी आपको काफी मजे देती है, तो साथ में आपको ये डाउट भी देती है कि ये मैं क्या देख रहा हूँ। नो डाउट की मूवी की एक्शन सीक्वेंस, थमन की बीजीएम सुपर है एंड क्लाइमेक्स में जो फाइट सीन देखने को मिलती है वो भी आप खूब इंजॉय करने वाले हो। बट मूवी की कहानी की हम बात करें तो उसमें उतना दम नहीं है। साथ में बाला कृष्णा एंड प्रज्ञा की डुओ भी काफी ऑड महसूस होती है। बट हाँ, ये बात भी है कि इन कमियों के बाद भी ये मूवी आपको 100% बहुत ही मजे देने वाली है एंड आप इस मूवी को काफी पसंद करने वाले हो। और अब बात करते हैं इस लिस्ट की टॉप IMDb rated movie की, जो एक बार फिर आपको मलयालम सिनेमा का फैन बनाएगी।
हम्म, बिल्कुल अपने बाप पे गया है। हे भगवान, क्या हुआ?
मुझे सिखाने की जरूरत नहीं है।
कहानी है जया की, जिसकी राजेश से शादी हो जाती है एंड राजेश एक ऐसा बंदा है जो काफी गुस्सैल है, अब्यूजिव है एंड जया को काफी परेशान करता है, उसे टॉर्चर करता है।
तुमसे हजार बार कह चुका हूं।
बात बात पे मारते।
तो किस तरह से जया फाइट बैक करती है, ये काफी अच्छी कॉमेडी एंड फैसिनेशन के साथ दिखाया गया है, जो डेफिनेटली आपको मिस नहीं करनी चाहिए। तो नंबर वन पे है जया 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 है, जिसकी IMDb rating है 7.8 की। तो मोटा मोटी कहानी है कि फैमिली में किस तरह से हाउस वाइफ्स को दबा के रखा जाता है एंड वो कैसे कुछ भी नहीं कर पाती। तो मूवी का कॉन्सेप्ट काफी अच्छा है, जिस तरह से कॉमेडी के थ्रू पैट्रियार्की पे अटैक किया गया है, मुझे पसंद आया। मूवी के स्टार कास्ट में है बसील जोसेफ एंड दर्शना एंड दोनों की ही परफॉर्मेंस काफी अच्छी है। तो ये मूवी हिंदी में आ चुकी है, इसे आप सोनी लिव के ऐप पे देख सकते हो एंड डेफिनेटली ये मूवी आपको मिस नहीं करनी चाहिए। I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी।